दोस्तों, आप सभी का Onlytopstudy में स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करेंगे 2022 के सभी चर्चित खिलाड़ी और उनके खेल और राज्यों से संबंधित टॉप 40 क्वेश्चन दोस्तों, जो कि परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं दोस्तों, खेल और राज्यों से संबंधित एक से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए, 40 में से आप लोग कितना स्कोर कर पाते हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि जीके साइंस करंट अफेयर का पूरा टॉपिक वाइज कोर्स कवर करना, तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि आगे आने वाली जो भी वीडियोज़ होगी उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप एक भी दिन की वीडियो को मिस ना करें। वीडियो पसंद आए दोस्तों लाइक करना, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की हेल्प हो सके। और आप हमारी ये दो PDF Download करके दोस्तों जीके और साइंस का कोर्स कवर कर सकते हैं और टाइमिंग नोट कर सकते हैं दोस्तों सभी क्लासेस का। देखिए जितनी भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ ना, उनकी मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप वो सारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मनु भाकर किस खेल से संबंधित है दोस्तों? तो जल्दी से अगर आपको आंसर पता है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दोस्तों मनु भाकर किस खेल से संबंधित है? यह है निशानेबाजी से, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर वन का। अब दोस्तों आता है कि ये किस राज्य या किस जिले से संबंधित है। दोस्तों मनु भाकर झज्जर हरियाणा से संबंधित है, यानी कि हरियाणा से आते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा, हर एक दोस्तों खिलाड़ी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। दूसरा क्वेश्चन आता है आपका कि हिना सिंधु किस खेल से संबंधित है? मेरे प्यारे दोस्तों हिना सिंधु भी ये किस खेल से संबंधित है? निशानेबाजी से ही संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये किस राज्य से आती है दोस्तों? हिना सिंधु लुधियाना पंजाब से हैं, तो ये भी आपको याद रखना है भाई। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है, सौरभ चौधरी किस खेल से संबंधित है? देखिए सौरभ चौधरी भी किस खेल से संबंधित है मेरे प्यारे दोस्तों? निशानेबाजी से संबंधित है। और ये कहाँ से आते हैं दोस्तों? जहां से मैं आता हूँ, मतलब कि मेरी सिटी से ही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सौरभ चौधरी मेरठ उत्तर प्रदेश से है। तो ये आपको याद रखना है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है कि साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है। देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आएगी ना तो थोड़ा सा वीडियो को लाइक करने में कोई कंजूसी नहीं, और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में जो भी किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक भी ये हेल्पफुल वीडियोस दोस्तों जरूर पहुंचा दिया करें। इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा? ये एक दोस्तों क्या है, पहलवान है, यानी कि कुश्ती से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अच्छा ये किस राज्य से है दोस्तों? तो साक्षी मलिक दोस्तों रोहतक हरियाणा से हैं। तो ये आप जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, सीमा पूनिया किस खेल से संबंधित है? तो देखिए सीमा पूनिया दोस्तों किस खेल से संबंधित है, आपको हर एक क्वेश्चन में दोस्तों मैं खिलाड़ी की फोटो भी दिखा रहा हूं ताकि आप उस खिलाड़ी को रिलेट कर सकें और बिल्कुल याद कर सकें, ठीक है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ये है डिस्कस थ्रोअर, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए हमारा गोल्डन बॉय दोस्तों जो नीरज चोपड़ा है वो करता है क्या, भाला फेंकता है। ये वैसे ही दोस्तों एक गोल सा एक ऐसे डिस्कस होती है, उसको थ्रो करते हैं, तो ये एक अलग गेम होता है, इसको भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। ये कहाँ से आती है दोस्तों? बिल्कुल ये आती है सीमा पूनिया, सोनीपत हरियाणा से है, तो ये भी आपको याद रखना है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है बजरंग पूनिया किस खेल से संबंधित है? तो देखिए बजरंग पूनिया दोस्तों आप सभी को पता है पहलवान है, तो कुश्ती से संबंधित है। और ये कहाँ से आते हैं दोस्तों? ये आते हैं झज्जर हरियाणा से, तो ये आपको याद रखना है इनके बारे में, ठीक है जी, बजरंग पूनिया। अगला क्वेश्चन दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा एग्जाम के लिए। ये क्वेश्चन है कि कर्णम मल्लेश्वरी भारोत्तोलक के खिलाड़ी हैं, किस राज्य से संबंधित है? ये वेट लिफ्टिंग से संबंधित है दोस्तों, आपको बताना है किस राज्य से है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है इनका हो जाएगा दोस्तों श्री काकुलम आंध्र प्रदेश, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। और ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग तरीके से बना दिया था मैंने। अगला क्वेश्चन दोस्तों विनेश फोगाट कुश्ती से संबंधित है, आप सभी लोग जानते हैं ये किस राज्य से संबंधित है दोस्तों, यानी कि किस राज्य से आती हैं। तो ये आती है दोस्तों भिवानी हरियाणा से, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है किदाम्बी श्रीकांत बैडमिंटन से संबंधित खिलाड़ी हैं, ये किस राज्य से हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों ये किस राज्य से हैं? महिला दुथुरई तमिलनाडु से, यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन आता है, दूती चंद किस खेल से संबंधित है? देखिए दूती चंद दोस्तों किस खेल से संबंधित है, ये एक धावक है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दोस्तों ये किस राज्य से है, तो ये जाजपुर उड़ीसा से हैं, ठीक है, जाजपुर जिले में मतलब जिले से हैं, और किस राज्य से? उड़ीसा से, तो ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है मीराबाई चानू से संबंधित क्वेश्चन कि मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है, तो इनको सभी जानते हैं दोस्तों वेट लिफ्टिंग यानी कि भारोत्तोलन से संबंधित है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये कहाँ से आते हैं दोस्तों? देखिए मीराबाई चानू दोस्तों कहाँ से हैं, तो ये हो जाएगा आपका मणिपुर से, ठीक है, इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट से, तो ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है हिमा दास किस खेल से संबंधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों हिमा दास किस खेल से संबंधित है, ये है दोस्तों धावक, ये भी है ना, और ये कहाँ से है? ये है दियांग, सॉरी ये है आ, दोस्तों आपका असम राज्य से, ठीक है, नगांव पड़ता है जिला इनका, नगांव, तो ये आपको याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में शायद आया था किसी कि ये किस जिले से है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अभिनव बिंद्रा किस खेल से है? तो अभिनव बिंद्रा दोस्तों किस खेल से संबंधित है? ये भी निशानेबाजी से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये किस राज्य से दोस्तों? ये आते हैं देहरादून उत्तराखंड राज्य से, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है कि अंजलि भगवत किस खेल से संबंधित है?
जल्दी से बताइए अंजलि भागवत दोस्तों किस खेल से संबंधित है? तो ये भी दोस्तों निशानेबाजी से संबंधित है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। और इनके बारे में बात करी जाए तो दोस्तों ये आती है मुंबई महाराष्ट्र राज्य से, यानी कि ऑप्शन ये आपका हो जाएगा, याद रखिएगा भाई। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है मनिका बत्रा किस खेल से संबंधित है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए मनिका बत्रा जो है ये आती है दोस्तों टेबल टेनिस, ठीक है, किस खेल से संबंधित है? टेबल टेनिस से। और ये कहाँ से आती है दोस्तों? ये है नेरो, नेरेना विहार दिल्ली से, यानी कि बेसिकली आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा तो यही पूछा जाएगा किस राज्य से या किस केंद्र शासित प्रदेश से आती है, तो दिल्ली आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों पीवी सिंधु से संबंधित है। पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित है? तो बहुत ही ईजी है मेरे हिसाब से, हर एक स्टूडेंट बता सकता है। तो पीवी सिंधु दोस्तों बैडमिंटन से संबंधित है, ये आप सभी लोग जानते हैं, और ये आती है दोस्तों हैदराबाद से, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है कि जीतू राय किस खेल से संबंधित है? तो देखिए जीतू राय भी दोस्तों किस खेल से संबंधित हो जाएंगे? बिल्कुल शूटिंग से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। और ये आते हैं दोस्तों लखनऊ उत्तर प्रदेश राज्य से, यानी कि ऑप्शन आपका ये रहेगा लखनऊ उत्तर प्रदेश। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है जिनसन जॉनसन किस खेल से संबंधित है? तो ये दोस्तों ये भी एक धावक है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और यहाँ पर अगर बात की जाए ये कहाँ से आते हैं दोस्तों, ये आते हैं कोझिकोड केरल से, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा बनता है कि जेरेमी लाली रुनुंगा किस खेल से संबंधित है? तो ये किस खेल से संबंधित है मेरे प्यारे दोस्तों? ये भी भारोत्तोलक से संबंधित है, यानी कि वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगर बात की जाए दोस्तों ये कहाँ से आते हैं, तो ये आते हैं दोस्तों लाली नुंगा मिजोरम से, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ये हो जाएगा अगर आपसे पूछा जाए तो। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है आर प्रज्ञानंद किस खेल से संबंधित है? तो प्रागनानंद किस खेल से संबंधित है दोस्तों? ये हो जाएंगे शतरंज से संबंधित, जैसे कि आप लोग इनको देख ही पा रहे होंगे। और ये चेन्नई तमिलनाडु से है, तो ये भी आपको याद रखना है। ऑल राइट, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है नीरज चोपड़ा। देखिए नीरज चोपड़ा दोस्तों किस राज्य से आते हैं? तो सबसे पहले तो आप सभी को पता ही है जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक से संबंधित है, और ये आते हैं दोस्तों पानीपत हरियाणा से, तो ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है, पानीपत हरियाणा, ये आपको याद रखना है। इसकी PDF दोस्तों आपको कहाँ से मिलेगी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में, तो पूरी वीडियो को देखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों मिताली राज किस खेल से संबंधित है? देखिए मिताली राज की अगर मैं बात करूं दोस्तों, ये है महिला क्रिकेट, यानी कि ऑप्शन बी रहेगा। और ये दोस्तों किस राज्य से हैं? तो ये जोधपुर राजस्थान से है, तो ये आपको याद रखना है मेरे प्यारे दोस्तों। ऑल राइट, अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है संजीता चानू किस खेल से संबंधित है? देखिए संजीता चानू भी किस खेल से संबंधित है?
भारोत्तोलन से दोस्तों संबंधित है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। और ये दोस्तों किस राज्य से आती है? तो ये आती है कंगचिंग मणिपुर से, तो ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है कि विश्वनाथ आनंद किस खेल से संबंधित है? देखिए विश्वनाथ आनंद मेरे प्यारे दोस्तों किस खेल से संबंधित है? ये है शतरंज से संबंधित, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। और ये किस राज्य से आते हैं? बिल्कुल सही उत्तर क्या है? महिला दुथुरई तमिलनाडु से, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ये रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है वाइंगचुंग भूटिया किस खेल से संबंधित है? तो देखिए वाइंगचुंग भूटिया ये संबंधित है दोस्तों फुटबॉल से, और ये किस राज्य से आते हैं दोस्तों? ये आते हैं टिनकितम सिक्किम से, तो ये आपको याद रखना है, टिनकितम सिक्किम से। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है सुशील कुमार किस खेल से संबंधित है? तो सुशील कुमार दोस्तों पहलवान है, यानी कि कुश्ती से संबंधित हो जाएंगे, और ये आते हैं दोस्तों दिल्ली से, बापरोला दिल्ली से, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? तो देखिए साइना नेहवाल दोस्तों आपकी किस खेल से संबंधित है आप सभी लोग जानते ही हैं, राइट आंसर हो जाएगा आपका बैडमिंटन से संबंधित है। और ये दोस्तों आती हैं किस राज्य से? तो ये आती हैं मेरे प्यारे दोस्तों हिसार हरियाणा से, तो ये आपको याद रखना है साइना नेहवाल के बारे में। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है श्रेयसी सिंह किस खेल से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों? ये आती हैं किससे? बिल्कुल सही है, निशानेबाजी से। और ये है दोस्तों कहाँ से? बिहार से, जुमई बिहार। ये आप अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, अच्छा मैं एक क्वेश्चन पूछूं आप लोगों से, महेंद्र सिंह धोनी दोस्तों कहाँ से आ, मतलब बिलोंग करते हैं, किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? तो ये क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। महेंद्र सिंह धोनी किस राज्य से आते हैं? क्वेश्चन नंबर थर्टी बताइए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा। दीपा कर्माकर किस खेल से संबंधित है? तो देखिए दीपा कर्माकर दोस्तों जिम्नास्टिक से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन ए रहेगा। अगर बात कीजिए दोस्तों ये किस राज्य से आती हैं, तो अगरतला त्रिपुरा से ये आती हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये तो कई बार एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। रवि कुमार दहिया दोस्तों किस खेल से हैं? तो रवि कुमार दहिया भी दोस्तों किस खेल से हो जाएंगे? कुश्ती से संबंधित है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। और ये आते हैं दोस्तों सोनीपत, सोनीपत सॉरी हरियाणा से, तो ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है सुनील छेत्री किस खेल से संबंधित है? देखिए सुनील छेत्री आप सभी लोग जानते ही होंगे, ये संबंधित है दोस्तों किससे? फुटबॉल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ये दोस्तों किस आ, आ, उससे सॉरी राज्य से आते हैं, तो ये सिकंदराबाद तेलंगाना से आते हैं, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों नवीन कुमार किस खेल से संबंधित है? तो देखिए नवीन कुमार संबंधित है दोस्तों कबड्डी से, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ये आते हैं दोस्तों सुल्तानपुर हरियाणा से, तो याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सुल्तानपुर हरियाणा से। अगला क्वेश्चन दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी मनप्रीत सिंह किस खेल से संबंधित है? देखिए मनप्रीत सिंह दोस्तों आप लोग इनके हाथ में देख सकते हैं फोटो में, इसीलिए आपको हर एक क्वेश्चन के दिखाता हूँ, थोड़ा सा इमेज को देख के ना चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि आ, इन उनके हाथ में ये हॉकी है, तो इससे आपको पता चल रहा है हॉकी से संबंधित है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। मनप्रीत सिंह दोस्तों जालंधर पंजाब से हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, अमित पंघाल किस खेल से संबंधित है? तो अमित पंघाल दोस्तों किस खेल से संबंधित हो जाएंगे? बिल्कुल सही है, बॉक्सिंग से संबंधित है, तो ये आपको याद रखना है। वहीं पर अगर बात की जाए दोस्तों ये किस राज्य से है, तो ये रोहतक हरियाणा से है, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मैरी कॉम किस खेल से संबंधित है? तो मैरी कॉम मेरे प्यारे दोस्तों किस खेल से संबंधित है? बिल्कुल बहुत ही सही आंसर किया आप लोगों ने, बॉक्सिंग से, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैरी कॉम कंगथी मणिपुर से हैं, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पंकज अडवाणी किस खेल से संबंधित है? देखिए पंकज अडवाणी दोस्तों किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है मेरे प्यारे दोस्तों, बिल्कुल सही है, स्नूकर से, आप लोग देख सकते हैं, है ना। और यहाँ पर अगर बात कीजिए पंकज अडवाणी की, तो दोस्तों ये पुणे महाराष्ट्र से है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पीटी उषा जी किस खेल से संबंधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों ये किससे है? धावक है ये भी, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। वहीं पर अगर बात कीजिए दोस्तों ये कहाँ से है, तो ये है कुटीली केरल से, तो इस क्वेश्चन का भी आपको याद रखना है, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन आता है, रानी रामपाल किस खेल से संबंधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों रानी रामपाल संबंधित है हॉकी से, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों ये किस राज्य से आती हैं? ये आती है दोस्तों रानी रामपाल शाहाबाद हरियाणा से, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है भाई। अब दोस्तों एक क्वेश्चन लास्ट वाला जो चालीसवां क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों से पूछूंगा। आपको बताना है सानिया मिर्जा का संबंध किस खेल से है। हर एक स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि सानिया मिर्जा का संबंध किस खेल से है। ये आपका क्वेश्चन रहेगा दोस्तों इस वीडियो का, जो इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई है लाइक करके अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। मैं आपको इसी प्रकार से हर एक टॉपिक पर चीज़ें दोस्तों कवर करा रहा हूँ, चाहे वो करंट अफेयर की हो, चाहे आपकी जीके या साइंस की हो। तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि बेल आइकन ऑन नहीं होगी ना तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगा। इसीलिए मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिए। और दोस्तों ये रहे हमारे दो PDF जिनको आप डाउनलोड करके पढ़ाई कर सकते हैं कंप्लीट जीके और साइंस की। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप हमें व्हाट्सअप पर मैसेज करके भी इन दो PDF का लिंक ले सकते हैं, दोनों PDF पेड है। Thank you so much, bye bye everyone, take care, अपना ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।